सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के, यानी कि 17 November. इसमें 17 November के नहीं, पिछले दो तीन दिन के जो हमारे छूट रहे हैं Current Affairs वो भी इसमें इंक्लूड किए गए हैं। लगभग 25 Current Affairs के क्वेश्चंस को हम इसमें कवर करेंगे। और आप में से जिसको नहीं पता, मैंने आपको पोस्ट करके बता दिया था कि एब्सेंट होने का कारण क्या है। स्वास्थ्य ठीक नहीं था, ज़्यादा ख़राब हो गया था, लेकिन अभी ऊपर वाले के आशीर्वाद से और आप सभी लोगों की ब्लेसिंग से सब ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के Current Affairs. पहला प्रश्न देखिए, हाल ही में किसने बाल शांति पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा विहान और नव अग्रवाल ने। तो दिल्ली के ये दो भाई हैं जिनके नाम है विहान और नव अग्रवाल। इन्होंने घरेलू कचरे को रिसाइकल करके अपने गृह शहर में प्रदूषण से निपटने के लिए सत्तरवां वार्षिक kids rights international children's peace prize जीता है। तो दोनों को भारतीय नोबेल शांति पुरस्कार जो विजेता हैं कैलाश सत्यार्थी, उनके द्वारा पुरस्कार दिया गया। विहान और नव अग्रवाल ने हजारों घरों, स्कूलों और कार्यालयों से कचरे को अलग करने और कचरा उठाने के आयोजन के लिए वन स्टेप ग्रीनर पहल विकसित की है। और ये जो अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार है ना, ये हर साल नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में स्थित अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार संगठन किड्स राइट्स के द्वारा दिया जाता है। अब यहाँ पे तो बात हो गई बाल शांति पुरस्कार की, लेकिन यहाँ से लिंक करके आपको याद करना होगा नोबेल शांति पुरस्कार 2021 किसने जीता? दो जनों ने जीता, मारिया रेसा और दिमित्री मुराटोव ने। तो ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए कौन अगले राष्ट्रीय अकादमी के प्रमुख के रूप में कार्यभार संभालेंगे? तो आंसर होगा वीवीएस लक्ष्मण। तो बीसीसीआई के अध्यक्ष अभी जो हैं सौरव गांगुली, उन्होंने पुष्टि की है कि भारत के पूर्व बल्लेबाज VVS Laxman national cricket academy के अगले प्रमुख होंगे। और वीवीएस लक्ष्मण किनका स्थान लेंगे? राहुल द्रविड़ का स्थान लेंगे। राहुल द्रविड़ अभी आपको याद होगा, इन्हें रवि शास्त्री के बाद भारतीय टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया था। चलो अब तो ये बताओ, हमारी जो इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम है उसके नए कोच कौन बने थे? तो आंसर होगा रमेश पवार। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य ने राज्य तितली के रूप में केसर ए हिंद के रूप में मंजूरी दे दी है? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। तो अभी जो मुख्यमंत्री है वहाँ के पेमा खांडू, उनकी अध्यक्षता में अरुणाचल प्रदेश के राज्य मंत्रिमंडल ने केसर ए हिंद को राज्य तितली के रूप में मंजूरी दी है। केसर ए हिंद ये क्या है? ये एक बड़ी और चमकीले रंग की तितली है जो कि अब अरुणाचल प्रदेश की राज्य तितली होगी। इसका साइंटिफिक नेम क्या है? टोनी पाल्पस इंपीरियलिस। और अगर शाब्दिक अर्थ में बात करेंगे तो इसका मतलब होता है भारत का सम्राट। इस तितली के जो पंख होते हैं ये 90 से लेके 120 mm के होते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि राज्य की तितली घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा था बताओ, तो आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र। अब बात अरुणाचल प्रदेश की है तो ये रहा मैप में अरुणाचल प्रदेश। यहाँ की कैपिटल ईटानगर है, मुख्यमंत्री है पेमा खांडू, गवर्नर कौन है? बीडी मिश्रा। यहाँ का राज, राजकीय पशु क्या है? मिथुन।
यहाँ की राजकीय पक्षी कौन है? स्टेट बर्ड हॉर्नबिल। और हॉर्नबिल से प्रश्न बनता है कि हॉर्नबिल ये किस राज्य का त्यौहार है, फेस्टिवल है? तो मुख्य त्यौहार है ये नागालैंड का। वैसे अब त्रिपुरा में भी इसको मनाया जाता है और इसी को फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स भी कहा जाता है। अरुणाचल प्रदेश का राजकीय फूल है फॉक्सटेल ऑर्किड। राजकीय वृक्ष है भूटान देवादार, यानी कि होलोंग इसे आप इंग्लिश में बोलोगे। और यहाँ की स्टेट फिश है गोल्डन महशीर। अरुणाचल प्रदेश का मुख्य त्यौहार कौन सा है? सोलुंग। तो ये भी ध्यान रखना आप, पढ़ते हैं आगे। अच्छा, फिर बताइए अभी हाल ही में किस देश ने साहित्य के लिए 2021 का जेसीबी पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा एम मुकुंदन ने। तो अभी लेखक एम मुकुंदन ने अपनी बुक दिल्ली अ सोलिलोकी के लिए साहित्य के लिए 2021 का जेसीबी पुरस्कार जीता। ये जो बुक है ये मूल रूप से मलयालम में लिखी गई है और इसका अनुवाद फातिमा ईवी और नंद कुमार के के द्वारा अंग्रेजी में किया गया है। यहाँ पे एम मुकुंदन को पुरस्कार के रूप में ट्रॉफी भी मिली है जो दिल्ली के दो कलाकारों के द्वारा बनाई गई है, जिनके नाम है ठुकराल और टागरा, जिसे मिरर मेल्टिंग नाम दिया गया है। और इसके अलावा उन्हें 25 लाख रुपए की पुरस्कार राशि भी दी गई है। और आपको बता दूं पिछले चार सालों में जेसीबी पुरस्कार जीतने वाला ये तीसरा अनुवाद है। बाकी ये ऑप्शन भी बड़े इंपॉर्टेंट है, जैसे कि डेमन गलगुट 2021 का बुकर पुरस्कार जीता था इन्होंने, साउथ अफ्रीका के लेखक हैं ये, इनके उपन्यास, इनके नॉवल का नाम है द प्रॉमिस. बाकी एलेक्सी नवलनी की बात करेंगे तो सखारोव पुरस्कार इन्होंने जीता, जिसको किसने दिया? यूरोपियन यूनियन ने। डॉक्टर रणदीप गुलेरिया की बात करेंगे, बाईसवां लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार इन्होंने जीता। अच्छा, एक प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, साहित्य अकादमी जो पुरस्कार होते हैं ये कितनी भाषाओं में दिए जाते हैं, ये बताओ आप। तो आंसर होगा इसका क्या? 24 भाषाओं में। और इस साल साहित्य का, लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार किसे मिला, ये भी याद रखो, तंजानिया के लेखक हैं ये, नाम है इनका अब्दुल रजाक गुरनाह, याद रहेगा ना नाम। बढ़ते आगे। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में सुल्तानपुर जिले के करवल खीरी में पूर्वांचल एक्सप्रेस वे का उद्घाटन किया और उसके बाद उन्होंने एक्सप्रेस वे पर बने 3.2 किलोमीटर लंबी हवाई पट्टी पर भारतीय वायुसेना के द्वारा किए गए एक एयर शो में भी हिस्सा लिया। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है? 341 किलोमीटर है और ये चौदस राय गांव से शुरू होकर हैदरिया गांव पर समाप्त होता है। यानी कि आप कह सकते हो ये जो एक्सप्रेसवे है ये लखनऊ को गाजीपुर से जोड़ता है। इसको बनाने में कितनी लागत आई? 22,500 करोड़ रुपए। ये 6 लेन का हाईवे है जिसे भविष्य में 8 लेन तक बढ़ाया जा सकता है। अच्छा, एक्सप्रेसवे से एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, इसको याद रखना कि इंदौर में एशिया का पहला हाई स्पीड टेस्टिंग ट्रैक का उद्घाटन किया गया था जिसका नाम था नेटरेक्स। नेटरेक्स का मतलब हो गया National automotive testing and research and development infrastructure project. ध्यान रखना ये बढ़ते आगे। बताइए अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किसे भारत में रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया? तो आंसर होगा शोम्बी शार्प। तो संयुक्त राष्ट्र ने अमेरिका के एक सतत विकास विशेषज्ञ शोम्बी शार्प को भारत में अपना रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है। बाकी गॉर्डन ब्राउन की बात करेंगे तो ये ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के लिए डब्ल्यू एच ओ के राजदूत नियुक्त हुए थे। ए के गोयल ये यूको Bank के प्रमुख हैं वैसे तो, लेकिन अभी इन्हें इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। बाकी Sahdev Yadav Indian weightlifting federation का प्रेसिडेंट इनको चुना गया। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए अभी हाल ही में सबसे अमीर देशों की सूची में कौन सा देश टॉप पे आ गया? तो आंसर होगा चाइना। तो पिछले दो दशकों में वैश्विक संपत्ति तीन गुना हो गई, जिसमें चीन सबसे आगे है और चाइना इस मामले में यूएसए को पछाड़ के टॉप पे आया। अच्छा किसके अनुसार हम ये बात कर रहे हैं? तो सलाहकार मैकिन्से एंड कंपनी की शोध शाखा की एक नई रिपोर्ट आई है, उसके अनुसार हम बात कर रहे हैं, जिसने 10 देशों की राष्ट्रीय बैलेंस शीट की जांच की थी और इसमें चाइना टॉप पर रहा सबसे अमीर देशों की सूची में। चाइना की कैपिटल क्या होती है? बीजिंग होती है और यहीं पे आपको शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी मिल जाएगा और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank का हेडक्वार्टर भी मिल जाएगा। आपको पता है अगले साल यानी कि 2022 में जो विंटर ओलंपिक्स होंगे ये यहीं पे होंगे बीजिंग चाइना में, जिसकी शुभंकर मैस्कोट क्या है? बिंग ड्वेन ड्वेन और श्वेन रॉन रॉन। करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। अच्छा भारत और चाइना के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसको क्या कहते हैं? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने थूया तमीज पुरस्कार जीत लिया है? तो आंसर होगा वी वरथराजन ने। तो अभी तमिलनाडु सरकार के द्वारा स्थापित थूया तमीज पत्रलार पुरस्कार मेलूर के 18 वर्षीय छात्र वी वरथराजन ने जीत लिया है। ये जो पुरस्कार है ये उन लोगों को सम्मानित करने के लिए स्थापित किया गया था जो दैनिक जीवन में शुद्ध तमिल का उपयोग करते हैं। इस पुरस्कार में बीस हजार रुपये का नगद पुरस्कार दिया जाता है। बाकी प्रियंका मोहिते, याद है आपको 2020 का Tenzing Norgay national adventure award जीता था। कुंग फू नन यूनेस्को का मार्शल आर्ट एजुकेशन प्राइज 2021 जीता था और डॉक्टर राजीव निगम इनको 2022 के जोसेफ ए कुशमैन पुरस्कार के लिए चुना गया था। ध्यान रखना ये भी बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 16 November को। तो नेशनल प्रेस डे ये हर साल याद रखना 16 November को मनाया जाता है। तो भारतीय प्रेस परिषद एक वैधानिक और अर्ध न्यायिक प्रतिष्ठान को स्वीकार करने और सम्मानित करने के लिए इसे मनाया जाता है।
भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना 16 November 1966 को भारतीय प्रेस द्वारा की गई रिपोर्ट की गुणवत्ता की निगरानी के लिए की गई थी। इस अवसर पर भारतीय प्रेस परिषद ने मीडिया से कौन डरता नहीं है विषय पर एक संगोष्ठी का भी आयोजन किया। इसके अलावा 13 November को हम विश्व दयालुता दिवस मनाते हैं, ये भी ध्यान रखना। और यहाँ पे एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ, चलो, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन है? और इनका नाम मैं आपसे इसलिए भी पूछ रहा हूँ क्योंकि इनका नाम न्यूज़ में था, क्योंकि अभी इन्हें फिर से रीअपॉइंट किया गया था, तो अब इनका नाम बताइए आप। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किसने फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट नाम से बुक को लॉन्च किया? तो आंसर होगा डॉक्टर अजय कुमार ने। तो रक्षा सचिव हैं डॉक्टर अजय कुमार, इन्होंने फोर्स इन स्टेट क्राफ्ट नाम से बुक को लॉन्च किया है। इसे नेशनल डिफेंस कॉलेज के commandant air marshal Deeptendu Chaudhary और retired air vice marshal Arjun Subramaniam के द्वारा एडिट किया गया है। यह आतंकवाद विरोधी अभियानों आदि जैसे विषयों पर निबंधों का संकलन है। देखो, बुकों की बात है तो सलमान खुर्शीद याद होगा आपको नाम, अभी sunrise over Ayodhya nationhood in our time नाम से बुक लिखी थी। असीम चावला की बात करेंगे, कौन सी बुक लिखी? Finding a straight line between twist and turn. और Shankaracharya and economist at home and abroad नाम से बुक लॉन्च की थी। नाम ध्यान रखना, बढ़ते आगे। बताइए 2023 में कौन सा देश कोप 28 की मेजबानी करेगा? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन ने घोषणा की है कि यूनाइटेड अरब अमीरात 2023 में कोप 28 की मेजबानी करेगा। कोप मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। दूसरी बार वार्षिक वार्ता मध्य पूर्व में होगी और तीसरी बार पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक के एक सदस्य के द्वारा वार्ता की मेजबानी की जाएगी। वैसे आपको बता दूं, कतर ने 2012 में और इंडोनेशिया ने 2007 में इसकी मेजबानी की थी। और अभी लेटेस्ट आपको याद होगा, अभी अक्टूबर में कोप 26 की मेजबानी किसने की थी? ये हुई थी ग्लासगो स्कॉटलैंड में और कोप 25 मैड्रिड स्पेन में। बढ़ते आगे। फिर बताइए आईक्यू एयर के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो आंसर होगा दिल्ली। तो स्विट्जरलैंड का एक जलवायु समूह है आईक्यू एयर, जो कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का एक प्रौद्योगिकी साझेदार भी है। तो उसके अनुसार दिल्ली दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है। दूसरा सबसे प्रदूषित शहर है पाकिस्तान का लाहौर। एक्चुअली में भारत के तीन शहर इसके टॉप टेन सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में शामिल है। पहले पे हमने कहा दिल्ली है, चौथे पे मुंबई है और छठे पे है कोलकाता। ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए अभी हाल ही में विश्व मधुमेह दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 14 November को। तो हर साल 14 November को डायबिटीज़ के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए वर्ल्ड डायबिटीज़ डे के रूप में मनाया जाता है। इसकी थीम क्या रही? एक्सेस टू डायबिटीज़। बढ़ते आगे। फिर बताइए हाल ही में टी ट्वेंटी में शून्य रन देने वाले पहले गेंदबाज कौन बन गए? तो आंसर होगा अक्षय कर्णवार। तो अक्षय कर्णवार पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने पूरे ओवरों में शून्य रन देने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने विजयवाड़ा के ए सी ए स्टेडियम में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021-22 में मणिपुर के खिलाफ राउंड फोर प्लेट मैच के दौरान चार मेडन ओवर फेंकने का ये कारनामा किया। क्या नाम है? अक्षय कर्णवार इनका नाम है। इनका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि टी ट्वेंटी में शून्य रन देने वाले ये पहले गेंदबाज बन गए हैं, इसीलिए नाम ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जिम्नास्टिक महासंघ के अध्यक्ष किसे चुना गया? तो आंसर होगा मोरिनारी वातानाबे। तो अभी मोरिनारी वातानाबे को अंतर्राष्ट्रीय जिम्नास्टिक महासंघ के अध्यक्ष के रूप में तीन सालों के लिए फिर से चुन लिया गया है। मतलब पहले भी यही थे और अभी फिर से तीन सालों के लिए इन्हें ही नियुक्त कर दिया गया। बाकी अरुण चावला फिक्की के डायरेक्टर जनरल अभी बने थे। रितेश चौहान प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का सीईओ बनाया गया था। और सज्जन जिंदल वैसे तो जेएसडब्ल्यू स्टील के सीएमडी हैं ये, लेकिन अभी वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का चेयरमैन इनको बनाया गया। तो ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए हाल ही में किसने ब्राजीलियाई grand prix formula one race को जीत लिया? तो आंसर होगा लुइस हैमिल्टन ने। तो मर्सिडीज के ये ड्राइवर हैं लुइस हैमिल्टन, जिन्होंने ब्राजीलियाई grand prix formula one race को जीत लिया है। सेकंड नंबर पे कौन रहे? मैक्स वर्स्टैपन, जो कि रेड बुल के ड्राइवर हैं। और थर्ड नंबर पे वोल्टेरी बोटास हैं, जो कि मर्सिडीज के ही ड्राइवर हैं। अच्छा फिर बताइए हाल ही में पहला ऑडिट दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 16 November को। तो पहला ऑडिट दिवस ये 16 November 2021 को भारत के CAG comptroller and auditor general यानी कि नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कार्यालय परिसर में मनाया गया। तो सीएजी की संस्था के ऐतिहासिक उद्गम और शासन, पारदर्शिता और जवाबदेही में इसके योगदान को चिन्हित करने के लिए ये ऑडिट दिवस मनाया गया। ये पहला ऑडिट दिवस है भैया, तो ये आपको याद रखना है। कब मना रहे हैं? 16 November को। बढ़ते आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा ये भी 16 November को। तो हर साल 16 November को हम इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस के रूप में मनाते हैं। इस दिन को मनाने का उद्देश्य क्या है? संस्कृतियों और लोगों के बीच सहिष्णुता का निर्माण करना। और आपको बता दूं यूनेस्को ने सहिष्णुता और अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए मदनजीत सिंह पुरस्कार भी स्थापित किया है।
तो अब 16 November को दो दिन हो गए आपके, ये तो अंतर्राष्ट्रीय सहिष्णुता दिवस और हमने मनाया इसी दिन पहली बार ऑडिट दिवस भी, याद रखना। ये बढ़ते हैं आगे। बताइए हाल ही में कहाँ भारत का पहला घास संरक्षिका ग्रास कंजर्वेटरी का उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। तो अभी उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के रानीखेत में दो एकड़ एरिया में नब्बे प्रजातियों की घास वाली एक घास संरक्षिका, संरक्षिका यानी कि कंजर्वेटरी, इसका उद्घाटन किया गया। तो केंद्र में घास की लगभग नब्बे प्रजातियां उगाई जाती है जिनका वैज्ञानिक, पारिस्थितिकी, औषधीय और सांस्कृतिक महत्व है। और अपने पौष्टिक अनाज और मिट्टी बनाने के कार्य के कारण घास सभी फूलों के पौधे में सबसे अधिक रूप से महत्वपूर्ण है। अच्छा, आप तो ये बताओ ऑस्ट्रेलिया में जो घास के मैदान है उनको क्या कहा जाता है? उन्हें डाउन्स कहते हैं। और अफ्रीका में जो घास के मैदान है उन्हें सवाना कहा जाता है। अर्जेंटीना में उन्हें पंपास कहते हैं। और एशिया और यूरोप के घास के मैदानों को स्टेपीज कहा जाता है। ब्राज़ील में घास के मैदानों को कंपोज कहा जाता है। तो ये भी ध्यान रखना। और देखो आज जो भी स्टेट वगैरह आ रहे हैं उसको मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन ज़्यादा है, वीडियो लंबा हो जाएगा। बाकी कल से हम वही हमेशा की तरह कोई भी स्टेट आता है तो उसे डिटेल में बात किया करेंगे, इसीलिए अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में भारत, सिंगापुर और किस देश के बीच त्रिपक्षीय अभ्यास सिटमैक्स 2021 शुरू किया गया? तो आंसर होगा थाईलैंड। तो अभी भारत, सिंगापुर और थाईलैंड के बीच में सिटमैक्स 2021 नाम से त्रिपक्षीय अभ्यास शुरू हुआ है। ये 15 से लेकर 16 November तक चला। कहाँ पे चला? अंडमान सागर में। और इसमें भारत की तरफ से आईएनएस करमुक ने हिस्सा लिया। ये सिटमैक्स अभ्यास का तीसरा संस्करण था। पहली बार ये 2019 में हुआ था, जिसे भारत के अंडमान निकोबार के कैपिटल पोर्ट ब्लेयर में आयोजित किया गया था। उसके बाद 2020 में रिपब्लिक ऑफ सिंगापुर नेवी ने दूसरे संस्करण की मेजबानी की थी। अच्छा, थाईलैंड के साथ हम एक और एक्सरसाइज करते हैं, कौन सी? मैत्री और कॉर्पेट नाम की एक्सरसाइज भी करते हैं थाईलैंड के साथ में ही। थाईलैंड की कैपिटल बैंकॉक होती है, करेंसी है थाई बहत और प्रधानमंत्री हैं प्रयुत चान ओचा। बढ़ते आगे। बताइए हाल ही में भारत का पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय ये कहाँ पे खुला है? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो अभी केंद्रीय वाणिज्य उद्योग खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री हैं पीयूष गोयल और इन्होंने तमिलनाडु के तंजावुर में भारत का पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय आभासी तौर पर लॉन्च किया, यानी कि वर्चुअली उसे लॉन्च किया। ये जो संग्रहालय है यानी कि म्यूजियम है, ये निर्भरता से आत्मनिर्भरता तक भारत की कृषि क्रांति को प्रदर्शित करता है। ये विश्व के सबसे बड़े खाद्यान्न निर्यातकों में से एक होने के लिए शिप टू माउथ भारत की खाद्य सुरक्षा यात्रा को चित्रित करने वाला पहला है। तो कहाँ पे खुला? तमिलनाडु में। देखो तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है, यहीं पे आपको चमड़ा अनुसंधान केंद्र भी मिलेगा। अभी नए मुख्यमंत्री भी बन गए कौन? द्रविड़ मुनेत्र कड़गम पार्टी से जो हैं एम के स्टालिन, और गवर्नर बन गए आर एन रवि। बढ़ते आगे, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ शक्ति नाम से एक अभ्यास का आयोजन किया? तो आप जानते ही हो फ्रांस। फ्रांस के साथ करते हैं हम शक्ति नाम का अभ्यास। तो अभी भारत और फ्रांस की सेना ने द्विवार्षिक अभ्यास शक्ति का आयोजन किया। ये इसका छठवां एडिशन था। इसका पिछला जो संस्करण है वो तो 2019 में हुआ था, और इस बार ये अभी 15 November को शुरू हो गया है, 26 November तक चलेगा। कहाँ पे? फ्रांस के फ्रीजस में। तो भारत की तरफ से गोरखा राइफल्स इन्फेंट्री बटालियन की एक प्लाटून अभ्यास में भाग ले रही है। वैसे फ्रांस के साथ ये तो शक्ति हो गया, इसके अलावा वरुण और गरुड़ नाम का अभ्यास भी करते हैं। किसके साथ? फ्रांस के साथ। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला गैर लाभकारी शहर लॉन्च किया? तो आंसर होगा सऊदी अरब। तो अभी Saudi crown prince Mohammed bin Salman ने 14 November को दुनिया के पहले गैर लाभकारी शहर की स्थापना की घोषणा की। ये शहर विश्व स्तर पर गैर लाभकारी क्षेत्र के विकास के लिए एक मॉडल होगा और युवाओं और स्वयंसेवी समूहों के साथ साथ स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संस्थानों के लिए एक इंक्यूबेटर भी होगा, और इसे prince Mohammed bin Salman non profit city कहा जाएगा। अच्छा, सऊदी अरब की कैपिटल क्या है? रियाद। करेंसी है सऊदी रियाल। अभी आपको याद होगा भारत और सऊदी अरब ने अपना पहला नौसैनिक अभ्यास अल मोहद अल हिंदी 2021 का भी आयोजन किया था। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य में वांगला उत्सव शुरू हुआ? तो आंसर होगा मेघालय। तो अभी मेघालय में सो ड्रम महोत्सव जिसे कहते हैं वांगला उत्सव, ये मनाया गया। ये इसका चौवालीसवां संस्करण है, फोर्टी फोर्थ एडिशन है, जो गारोस जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, जो हर साल गारोस के सूर्य देवता जिन्हें सलजोंग कहा जाता है उनको सम्मानित करने के लिए मनाया जाता है। त्योहार का जो पहला दिन होता है ना, उसे रगुला नामक समारोह के साथ मनाया जाता है, जो गांव के मुखिया के घर में किया जाता है। और उत्सव का दूसरा दिन जिसे कक्कट कहा जाता है, उस दिन लोग रंगीन वेशभूषा में पंख वाले सिर के साथ तैयार होते हैं और लंबे अंडाकार आकार के ड्रम की ताल पर नृत्य करते हैं। मेघालय की कैपिटल क्या होती है? शिलोंग होती है। यहीं पे आपको असम राइफल्स का हेडक्वार्टर मिलेगा। इसके गवर्नर सत्यपाल मलिक हैं और मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। ध्यान रखना ये वांगला उत्सव कहाँ का है? मेघालय का। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए हाल ही में किसने अपना पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 खिताब जीत लिया है? तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया ने। तो अभी ऑस्ट्रेलिया के फाइनल में न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर अपना पहला टी ट्वेंटी विश्व खिताब जीत लिया है। तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। किसको हराया? न्यूजीलैंड को। एक तो ये याद रखना है। और इसमें प्लेयर ऑफ द मैच रहे मिचेल मार्श। कहाँ पे हुआ ये? देखो पहले तो ये भारत में होना था लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं हुआ। फिर ये हुआ यूनाइटेड अरब अमीरात और ओमान में। इसमें टॉप रन स्कोरर रहे बाबर आजम और हाईएस्ट विकेट टेकर रहे वानिंदु हसरंगा। अच्छा, क्या भारत ने कोई या कभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है? तो आंसर होगा यस, 2007 में जीता था भारत ने। किसको हरा के? पाकिस्तान को हरा करके। और देखो मैं आप लोगों को बता दूं, ये वीडियो अपलोड होने में टाइम लगेगा, दो तीन दिन तो मैं मानता हूँ मेरी मिस्टेक थी, मेरी तबीयत ने साथ नहीं दिया मेरा, इसलिए वीडियोस नहीं बन पाए। लेकिन आज ये कंप्यूटर दिक्कत दिक्कत कर रहा है, बहुत हैंग हो रहा है, रात भर से बहुत परेशान हो रहे हैं। इसलिए जो रिवीजन वाला वीडियो है, वैसे वो आप जानते हो बारह ग्यारह एक बजे के आसपास अपलोड हो जाता है, लेकिन आज वो मॉर्निंग में जाके अपलोड हुआ था और इसमें तो बहुत ज़्यादा पता नहीं क्या मिस्टेक हो रही है। तो अभी तो मैं इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अब ये मेरे को लग रहा है बहुत टाइम लगाएगा। और अब ये दूसरा वाला वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और जिसमें बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत ज़्यादा हैंग हो रहा है, पता नहीं क्या दिक्कत हो रही है इसको। तीन दिन बाद इसको चला रहा हूँ तो मुझे लग रहा है बहुत टाइम लेगा ये अपलोड होने में। फिर भी देखते हैं क्या मैं कर सकता हूँ। और हाँ, अगर सेशन अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करके दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करिएगा प्लीज़। Thank you.